संसद के निचले सदन यानि लोगसभा में पिपक्ष तवरा लाए गया और विश्वास प्रस्ताव के खिलाफ बोलते हुए हाजपा सांसद राजिवर्धन सिंग राठोर ने कॉंग्रेस पर जम कर निशाना साथ और राजस्थान में बढ़ते अपराधों का जिक्र की 18 में भी यह विश्वास प्रस्ताव लाए थे तब ऐसे ही राहूल गांधी बार-बार चिलाते थे कि हिंदुस्तान इतिहास में पहली बार असुरक्षित हैं ये बात हिंदुस्तान के लिए तो लागू नहीं हुए पर राजस्थान के लिए ज़रूर लागू हुए राजस्थान आज पहली बार और सुरक्षित है अपराधों और ब्रष्टा चार के मुद्दे में नंबर वन है सदन में राजवर्धन ने यह भी कहा कि नौर्थ एस्ट में पिछले 40 साल से हिंसा हो रही है कश्मीर और पंजाब में जो कुछ हो रहा उसके जिम्मेदार कॉंग्रेस है राजवर्धन ने यह भी कहा कि यह लोग 60 वर्षों से देश के लिए कुछ नहीं कर पार और यह सब कुछ प्रधान मंतरी मूदी ने सर्फ 9 सालों में करके दिखाया सुनिया गांधी और राहूल गांधी को निशानी पर लिया और उन पर देश द्रोक आरोप लगाया उन्होंने कहा कि मैं साल 2008 में बीजिंग उलम्पिक में था हमें पता चला कि सुनिया गांधी और राहूल गांधी हमसे मिलने आ रहे है वे हमसे मिलने नहीं आए बलकि वे चीन की कम्यूनिस्ट पार्टी से में अगर कोई जैनिक होता तो उस पर गदारी का मुकदमा चलता इन पर गदारी का मुकदमा होना चाहिए संसद में राजवर्धन ने कॉंग्रेस की गहलोत सरकार को निशाने पर लेते हुए कहा कि राजस्थान में हर दिन 17 रेप और 7 हत्याई होती है इनके ही मंत्री ने सदन में कहा कि मनी पूर पर नहीं हमें राजस्थान पर चर्चा करनी चाहिए कि एक खास समुदाई के तेवहार पर बिजली कटोती नहीं होगी हिंदूओं का तेवहार भी था तब डीजे, पोस्टर और उसके लिए भजन बजाने की अनुमती नहीं दी गई भजन कौन से बजेंगे वो भी कॉंग्रेस बताई के इनकी तुष्ट्री करन की यह नीती है तो कुल मिलाकर बात यह हुई कि राहूल गांधी को अपने ही मुखी खानी पड़ी संसद में जिस मनीपूर के मुद्दे पर बिपक्ष ने बीजेपी को घेटने की कोशश की वही बिजेपी के संसद ने बिपक्ष पर ही पलचवार कर दिया जागरुप टाइम्स के लिए जोते यादव के साथ प्रितम सिंग की रिपोर्ट